शिमला जिला के तहट बदाल नमक स्थान में बादल फटने से नेशनल हाईवे 5 ठप हो गया है जिससे कि नौर बस्पीती के लिए बाहनों के आवाजाही पूरी तरह ठप हो गई है बादल फटने के बाद आई बार ने एक होटल समेट के ही बाहनों को नुकसान पहुचाया है बदाल खट में पानी बढ़ने से मुख्या माल पर पैदल आवाजाही भी बंद है आपको बता दे कि ये गड़नर सोंबार तुबा करीब 3 बस के 40 मिन पर बादल फटने के बाद सा आई बार ने एक होटल समेट के ही बाहनों को नुकसान पहुचाया है बदाल खट में पानी बढ़ने से मुख्या मारक पर पैदल आवाजाही भी बंद है आज सोबा करीब 3 बस के 40 मिन पर बादल फटने की गटना सामने आई है